Very very good morning to all of you. PSM classes में आप सभी का स्वागत है। So we are going to discuss lecture number 6 of Karma batch. Today our topic is Gauss Stokes theorem and applications. Okay, so इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन हमें गिवन है, इसमें बोला है in Millikan oil drop experiment. First हमें ऑप्शन गिवन है observations are taken on drops moving with uniform velocity. तो जो ऑब्जर्वेशन हम लेते हैं वो मूविंग ड्रॉप्स से, तो यूनि जो हमारे ड्रॉप्स हैं वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करते हैं। सेकंड ऑप्शन हमें गिवन है velocity of drops becomes uniform due to equality of gravitational force and force of electric field. तो हमें बोला है कि जो वेलोसिटी ऑफ ड्रॉप्स है, जो लिक्विड ड्रॉप्स एंटर कर रहे हैं चैम्बर में, तो उनकी वेलोसिटी यूनिफॉर्म हो जाती है किसकी वजह से, ग्रेविटेशनल फोर्स और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों के इक्वल होने की वजह से। सी ऑप्शन जो तो हमें दिया है possible value of charges on drops are six into ten raise to power minus nineteen और seven point two into ten raise to power minus nineteen and twelve point eight into ten raise to power minus nineteen coulomb. तो हमें बोला है कि out of the above true statements are. So कौन कौन सी स्टेटमेंट्स जो है वो ट्रू होंगी। फर्स्ट हमें ऑप्शन दिया है ए, सेकंड हमें ऑप्शन दिया है बी एंड सी, और थर्ड जो हमें ऑप्शन दिया है possible value of charges on drops is, हमें बोला है कि यहाँ पर होगा तो ऑप्शन सी, और उसके बाद हमें डी ऑप्शन बोला है तो उसमें जो है हमें क्या बोला है ए एंड सी। तो मिलिकन ड्रॉप एक्सपेरिमेंट में फर्स्ट तो हमारे पास की जो लिक्विड ड्रॉप्स होते हैं, जो ऑयल ड्रॉप्स होते हैं, उनकी वेलोसिटी तो ग्रेविटेशनल फोर्स और फोर्स ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से यूनिफॉर्म होती है, तो ऑप्शन बी भी आपका करेक्ट है। और इसके बाद हमें बोला है कि possible value for charges on drops, तो यहाँ पर हमें गिवन है six point four into ten raise to power minus nineteen coulomb. तो जो पॉसिबल वैल्यूज़ हो सकती हैं वो यहाँ पर क्या हो सकती हैं, six point four point two ten raise to power minus nineteen, seven point two into ten raise to power minus nineteen और twelve point eight into ten raise to power minus nineteen. ये मिलिकन ड्रॉप एक्सपेरिमेंट से क्लेरिफाई हुआ था कि कितना उस पर चार्ज होगा। ओके, सो आप बोल सकते हैं कि ऑप्शन बी आपका करेक्ट है, B and C. Okay, second पे आते हैं, since magnetic pole does single magnetic pole does not exist. तो सिंगल मैग्नेटिक पोल के लिए आप जानते हैं कि जब भी किसी मैग्नेट की हम बात करते हैं तो उसमें हमारे पास दो पोल होते हैं, नॉर्थ एंड South. Okay, so north and south. और जो हमारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो नॉर्थ टू साउथ ट्रेवल करती हैं। और अगर हम इस मैग्नेट को बीच में से ब्रेक कर दें तो भी उसके बाद ये क्या कर लेता है कि अपने आप जो है एक पोल बना लेता है। तो हमारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है फिर उसी तरह से कर्ल के फॉर्म में क्या कर्व के फॉर्म में ट्रेवल करती हैं। तो इस कंडीशन में सिंगल मैग्नेटिक पोल एग्जिस्ट ना करने के लिए रीज़न होता है कि जो डाइवर्जेंस ऑफ बी है वो क्या होता है, किसके इक्वल होता है, जीरो के इक्वल होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी जो है वो हमारा क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। तो किसी भी कर्ल के लिए डाइवर्जेंस ऑफ बी जो है वो क्या होगा, जीरो होगा, divergence of magnetic field. Option C, a charge Q is placed at one corner of a cube. तो अगर हमें कोई क्यूब गिवन है, अज्यूम कर लेते हैं कि ये कोई क्यूब है और इसके एक कॉर्नर पर कोई चार्ज रखा हुआ है, तो मान लेते हैं कि ये कोई चार्ज होगा मेरे पास, जिसको मैंने क्या किया है, इसके एक कॉर्नर पे रखा है। तो हम हमें पूछा है कि फ्लक्स लिंक्ड विद क्यूब, अब इस क्यूब के साथ जो फ्लक्स लिंक होगा, क्योंकि कॉर्नर पे रखा है तो इसका कंट्रीब्यूशन जो है वो कितना है, वन बाई एट है। तो इसके साथ जो फ्लक्स लिंक होगा वो भी कितना होगा, Q, uh, by eight epsilon naught. तो आप बोल सकते हैं कि ऑप्शन डी जो है वो यहाँ पर क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। तो चलिए क्वेश्चन फोर पे मूव करते हैं। गॉस लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक इस, तो गॉस लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक हमें बताना है कि क्या होगा। तो गॉस लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक की अगर हम बात करते हैं तो उसके लिए हमारे पास ऑप्शन होता है del dot is equal to rho. तो आप बोल सकते हैं कि ऑप्शन बी जो है वो क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन होगा। ओके, तो ये रिलेशन हमारे पास आता कहाँ है, तो हम जानते हैं कि closed integral of E dot D S equal होता है क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. तो अगर इसी को हम वॉल्यूम की टर्म में लिखें तो ये हो जाएगा हमारे पास E dot, sorry divergence of E T V, ये इक्वल होता है किसके, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, और डाइवर्जेंस ऑफ ई इक्वल हो जाता है किसके, rho upon epsilon naught. Okay, so, uh, हमें यहाँ से क्या वैल्यू मिलेगी, divergence of epsilon naught E is equal to क्या होता है, रो, और एप्सिलॉन not E equal होता है किसके, डी के, तो हमें मिल जाएगा divergence of D is equal to rho. तो आपका ऑप्शन बी जो है वो कैसा ऑप्शन है, करेक्ट ऑप्शन है। अब fifth, Gauss law is represented by, तो गॉस लॉ को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, तो मैंने बता अभी अब मैंने एक्सप्लेन किया है कि गॉस लॉ को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, del dot E is equal to rho upon epsilon naught. तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो हमारा क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। ओके, सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks to all of you, have a nice day.